नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। मेरा नाम है अनिरुद्ध और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं Physical Geography का लेक्चर नंबर 12। इस लेक्चर नंबर 12 में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं local winds के बारे में। और इस local winds की डिस्कशन के बाद दोस्तों आपका जो प्रेशर का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है क्लाइमेटोलॉजी में वो खत्म हो जाएगा। हमने आपको पहले ही बताया था तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं, तीन इंपॉर्टेंट घटक हैं जो कि हम डिस्कस करने वाले हैं, टेम्परेचर, प्रेशर एंड ह्यूमिडिटी दोस्तों। And temperature has been done, after this video pressure will also be done. And इसके बाद हम लोग सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे ज्यादा, अ, इंपॉर्टेंट कंपोनेंट में एंट्री करने वाले हैं, that is the component of humidity, जिसमें कि हम लोग रेनफॉल, टाइप्स ऑफ रेनफॉल वगैरह वगैरह जैसे कि बातें करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। यदि आप लोग इस लेक्चर के नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के ऊपर से कर सकते हैं। अगर आप लोग मुझसे संपर्क में आना चाहते हैं तो ये वाले Telegram Channel पे जाइए और हमारी व्हाट्सएप की डिटेल्स आपको यहां पर हमने अवेलेबल करवा दी हैं, उसके लेकर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों I have been a teacher for geography and polity and I R for quite some time now. And इसके अलावा दोस्तों I have also served as a DYSP in the Punjab Police Department. इसके अलावा मैंने CAPF के एग्जामिनेशन को भी क्लियर किया है एंड UPSC के सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के इंटरव्यू में भी मैं अपीयर कर चुका हूं। यदि आप लोग मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो वो भी आप लोग मुझसे कर सकते हैं। ये पर्टिकुलर मेरी आईडी दोस्तों इंस्टाग्राम पर यही है, ट्विटर पर यही है और Unacademy की ऐप पर भी यही है। यहां पर जाकर भी आप मुझे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं। इसके अलावा द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, मेरे द्वारा अगर आप लोग इंडियन ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, इसके लिए हमारा प्लस कोर्स लॉन्च हो चुका है जो कि ऑलरेडी बैच कोर्स के माध्यम से आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है। ये वाला प्लस कोर्स दोस्तों सेकेंड जून को शुरू हुआ था और ये ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, लेकिन अगर आप लोग सब्सक्रिप्शन लेते हैं Unacademy की तो आपको ये पूरा का पूरा प्लस कोर्स जो है अवेलेबल हो जाएगा। इतना ही नहीं, जो बच्चे अब नए ज्वाइन करने वाले हैं वो भी आके मुझसे लाइव पढ़ सकते हैं, because we are starting an exclusive course on Indian polity from the fourteenth of July. जी हाँ दोस्तों, परसों से आपका ये वाला नया कोर्स शुरू होने वाला है फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई से, जिसमें आके आप लोग मुझसे लाइव पॉलिटी पढ़ सकते हैं। Thanks to you guys, victory series पे बेहतरीन रिस्पॉन्स देने के बाद अब हमने एक proper full fledged Indian polity का बैच कोर्स शुरू करवा दिया है। इसके अलावा कई सारे बच्चे पूछते हैं sir why Unacademy? See I will give you three important reason. सबसे पहली बात, इंडिया के top educators are teaching at Unacademy. उसके बाद दिल्ली की राजेंद्र नगर की faculty is teaching at Unacademy. इसके बाद दोस्तों कई सारे ex I A S I P S officers आपकी जर्नी में आपके साथ रहते हैं। एंड इतना ही नहीं, अगर आपको बैचेस को देखना है, यहाँ पे रिविजन बैचेस चलते हैं, वन ईयर बैचेस चलते हैं, एनसीईआरटी बैचेस चलते हैं, टू ईयर बैचेस चलते हैं, साथ ही में अलग अलग लैंग्वेजेस, बायलिंगुअल में, इंग्लिश में, हिंदी में, हर तरह के बैचेस आपके लिए प्रोवाइड करवाए गए हैं in order to make your journey simpler, in order to make your journey much more enjoyable. इसके अतिरिक्त दोस्तों प्राइसिंग की बात करें, नए ऑफर्स चल रहे हैं 8 से लेके 14 जुलाई तक। जो प्राइसिंग फिलहाल चल रही है that is 49,680 rupees.
कुल मिला के 45% का डिस्काउंट आपको मिलता है। अभी तक Unacademy केवल 35% का डिस्काउंट दे रही थी, लेकिन ये लिमिटेड ऑफर आपको मिल रहा है जिसमें कि आपको 45% का डिस्काउंट तक भी दे रही है Unacademy. इसमें अगर आपको ये वाला 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट लेना है, you have to not forget to use this particular code ANIUPSC। अगर आप लोग ये कोड यूज करते हैं आपको ऑब्वियसली डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन साथ ही में आप मेरी पर्सनल गाइडेंस भी यहां पर ले पाएंगे। एज आई टोल्ड यू, मेरा व्हाट्सएप की डिटेल्स मैंने शेयर कर दी हैं, सारी की सारी चीजें आपको वहां पर अवेलेबल करवा दी जाएंगी। दो साल का कोर्स लेते हैं दोस्तों, 71,000 के आसपास का पड़ेगा। ध्यान रखिए, 21 या 22 की तैयारी कर रहे हैं go for the 1 year course, 23 की तैयारी कर रहे हैं go for the 2 year course. इसके अलावा आपको टेस्ट सीरीज इसमें फ्री मिलती है, एक्सटेंडेड महा सब्सक्रिप्शन ऑफर इसमें मिलता है, यानी कि आपकी वैलिडिटी मेंस तक होने वाली है एक साल के कोर्स की, और दो साल के कोर्स की 2023 के मेंस तक की रहने वाली है। ऑल्सो Unacademy प्रॉमिस आपके लिए एक नया ऑफर लेकर आया है। अगर आप लोग दो साल का ऑफर लेते हैं, दो साल की सब्सक्रिप्शन लेते हैं, तो दोस्तों आपको एक साल का subscription totally free of cost मिल जाता है। साथ में एसएससी, बैंक वगैरह वगैरह की सब्सक्रिप्शन भी आपको यहाँ पे टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती हैं। राइट, स्टार्ट कर देते हैं। पिछली वीडियो में हमने जहां पे टॉपिक को छोड़ा था, मैंने आपको क्या बताया था, कुल मिला के धरती के ऊपर जो हमें हवाएं देखने को मिलती हैं, विंड्स देखने को मिलती हैं, वो तीन तरह की होती हैं। याद कीजिए वो तीन तरह की विंड्स कौन सी कौन सी थी। नंबर वन आपकी होती हैं प्राइमरी विंड्स, या फिर जिनको हम लोग परमानेंट विंड्स बोलते हैं, for example trade winds. Number two पे आपकी आती हैं सेकेंडरी विंड्स, या फिर जिनको हम लोग सीजनल विंड्स बोलते हैं, यानी कि मौसम के हिसाब से बदलती रहती हैं। For example monsoon winds, for example land breeze, sea breeze, for example valley breeze, mountain breeze. और नंबर थ्री पे आती हैं दोस्तों आपकी टर्शरी विंड्स, जो कि आपके सामने हम लोग अब पेश कर रहे हैं। तीसरे नंबर की विंड्स, जिनको कि टर्शरी विंड्स कहा जाता है, इसका दूसरा नाम local winds भी होता है। local winds इनको क्यों कहा गया है? बेसिकली ऐसी हवाएं जो कि लोकल एटमॉस्फेरिक कंडीशंस और लैंडफॉर्म की डिस्ट्रीब्यूशंस की वजह से पैदा होती हैं, ऐसी विंड्स को local winds कहा जाता है। कहने का मतलब किसी छोटे से इलाके में जो वहां पे एटमॉस्फेरिक की कंडीशंस बनी हुई हैं, जो वहां पे जियोमॉर्फोलॉजी यानी कि लैंडफॉर्म्स की कंडीशंस बनी हुई हैं, उसके आधार पर जो विंड्स पैदा हो रही हैं उनको हम लोग local winds बोल रहे हैं। नाउ इंटरेस्टिंगली इवन दो ये लोग पैदा तो इस तरीके से होती हैं कि वहां पे जो कंडीशंस बनी हुई हैं, लेकिन इनका जो इंपैक्ट है they can modify the local weather conditions up to a great degree. कि इवन दो इनका जो ये पैदा वहीं से हो रही हैं, लेकिन इनका इंपैक्ट आगे जाकर और कहीं पर भी देखने को मिल सकता है। अगर हम इनकी बात करें, it's a very very important topic दोस्तों। अगर हम बात करते हैं रेलेवेंस की, इसकी रेलेवेंस प्रीलिम्स के लिए बहुत ज्यादा है, मेंस में भी इसके सवाल आ चुके हैं, प्रीलिम्स में ना जाने कितनी बार सवाल आ चुके हैं। It's a very very important topic और इसमें सवाल इसी तरीके से आते हैं, इसके नाम और ये कहां कहां पे ओरिजिनेट होती है। वर्ल्ड ज्योग्राफी के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होनी आपको अनिवार्य है, नहीं भी है तो कोई बात नहीं, हम आपके सामने कई सारे इसके जो वर्ल्ड ज्योग्राफी के मैप्स हैं उसको यहाँ पे पेश करने वाले हैं। अगर बात करें इसके विभाजन की, इसके विभाजन से ही हम इसको समझ पाते हैं कि एग्जैक्टली local winds क्या होती हैं। दोस्तों थर्मल प्रॉपर्टीज के आधार पर, यानी कि ठंडे गर्म के आधार पर ये इनका विभाजन किया गया है। सबसे पहले इसके विभाजन को समझ लेते हैं।
नंबर वन आता है hot and dry local winds, number two आता है cold and dry local winds. यानी कि दोनों की दोनों जो विंड्स हैं, भले ठंडी हो भले गर्म हो, लेकिन होंगी ड्राई ही, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखिए, जो गर्म है वो भी ड्राई है और जो कोल्ड है वो भी आपकी ड्राई लोकल विंड। अब अगर बात करते हैं hot and dry local winds की, hot and dry local winds को भी आप दो भागों में बांट सकते हैं, यानी कि दो तरह की hot and dry local winds होती हैं। आगे जाके आपको बताऊंगा कि cold and dry local winds भी असल में दो तरह की होती हैं, लेकिन फिलहाल हम बात कर रहे हैं hot and dry local winds की, जो कि अपने आप में दो तरह की होती हैं। अब हमने कहा था कि ये कुछ लोकल इलाकों में आती हैं, तो कैसे कैसे इलाकों में आती हैं। सबसे पहली बात तो hot and dry local winds पहली किस्म की जो होती हैं, they originate in tropical deserts, यानी कि आपके जो ट्रॉपिकल डेजर्ट्स के एरियाज हैं वहां पर ओरिजिनेट करती हैं, और वो भी गर्मी के टाइम पे, ऑब्वियसली गर्मी के टाइम पे करेंगी तभी तो ये हॉट एंड ड्राई होंगी। नाउ इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स, ये हॉट होती हैं, ये ड्राई होती हैं और ये डस्टी होती हैं, यानी कि साथ में अपनी बहुत ज्यादा मिट्टी भी लेकर आती हैं। इसके साथ दोस्तों ये हीट वेव कंडीशंस को पैदा करती हैं। सबसे कॉमन नाम जो कि आजकल भारत में एक बहुत ही कॉमन नाम बन चुका है लू का, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया और नॉर्दर्न इंडिया की बात करते हैं तो लू हमें देखने को मिलती है। अभी कुछ दिन पहले तक बहुत तेजी से लू चल भी रही थी। ये क्या चीज है? ये एक hot and dry local wind है जो कि हमें नॉर्दर्न और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में देखने को मिल जाती है। नाउ इसके कई सारे एग्जाम्पल्स हैं। सवाल दोस्तों यहीं से आते हैं कि एग्जाम्पल्स इसके कौन से कौन से हैं। सिरोको, हरमाटन, लू, सांता एन। आपके सामने कुछ कुछ एग्जाम्पल्स पेश करने वाला हूं, लेकिन उसके पहले इस चीज को समझिए कि ये ट्रॉपिकल डेजर्ट्स कहां देखने को मिलते हैं। देखिए अगर हम बात करते हैं, ये आपका इक्वेटर है, अगर ये इक्वेटर है, यहाँ पे कहीं पे आपका जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यहाँ पे कहीं पे आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, यानी कि ये वाले जो आपके ट्रॉपिकल डेजर्ट्स के एरियाज हैं, देख पा रहे हैं ये वाले सारे के सारे एरियाज जो मार्क कर रहा हूं दोस्तों, ये सारे के सारे जो ट्रॉपिकल डेजर्ट्स के एरियाज हैं, यहीं पर से ये वाली विंड्स ओरिजिनेट करती हैं। गर्म इलाके हैं, गर्म विंड्स ओरिजिनेट कर जाती हैं और ये वाली गर्म विंड्स को कहा जाता है hot and dry local winds. कहानी क्लियर है। दूसरी तरह की जो विंड्स होती हैं ये कहां पे ओरिजिनेट करती हैं? ये भी hot and dry local winds होती हैं। ये ओरिजिनेट करती हैं माउंटेन्स के लीवर्ड साइड पे। अब पहली बार मैंने इस वर्ड का इस्तेमाल किया है। याद कीजिए अगर हमने बात करी थी सब ट्रॉपिकल लो प्रेशर बेल्ट की, जब हमने सब ट्रॉपिकल लो प्रेशर बेल्ट की बात करी थी हमने क्या समझा था कि एयर जो है वो सिंक करती है। अगर आपको याद होगा अपर ट्रोपोस्फेयर से लोअर ट्रोपोस्फेयर तक एयर जो है वो सिंक करती है। ऑलमोस्ट सिमिलर फिनोमिना आपको देखने को मिलता है लीवर्ड साइड ऑफ माउंटेन्स पे। लेकिन sir leeward side of mountains होता क्या है? देखिए आपके सामने इमेज है। अगर देखिए ये आपका पहाड़ बना हुआ है, ठीक है, फॉर एग्जांपल ये आपका पहाड़ है और इस तरफ से आपकी जो है विंड्स आ रही हैं, ये वाली विंड्स इस तरीके से आती हैं। जब ये विंड्स इस तरीके से आती हैं दोस्तों तो ये विंड्स पहाड़ की वजह से ऊपर राइज करना शुरू कर देती हैं। जब ये विंड्स ऊपर राइज करना शुरू कर देती हैं, ऊपर जाकर ये लोग क्लाउड फॉर्मेशन करती हैं और जब ये क्लाउड फॉर्मेशन करती हैं दोस्तों उसके बाद आपको यहां पर रेनफॉल देखने को मिलती है। लेकिन रेनफॉल आपको पहाड़ के केवल इस साइड पर ही देखने को मिलेगी, पहाड़ के इस साइड पर आपको रेनफॉल देखने को नहीं मिलेगी। जिस तरफ आपको रेनफॉल देखने को मिल रही है इस तरफ को कहा जाता है Windward side of the mountain. इस तरफ को कहा जाता है windward side of the mountain. और जिस तरफ, क्योंकि आपकी जो ये वाली विंड्स थी ये ऊपर गई, इन्होंने जो है क्लाउड्स बनाए, क्लाउड्स ने रेनफॉल करी, इसके बाद इनके पास क्षमता नहीं है, ये वाली विंड्स जब आगे चली जाएंगी तो ये पूरा का पूरा मॉइस्चर अपना लूज आउट कर चुकी हैं। ऑब्वियसली ये विंड्स अब ड्राई हो चुकी हैं, यानी कि इस तरफ ना तो ये कुछ बारिश करेंगी और ऑब्वियसली ड्राई तो ये है ही। इसका मतलब लीवर्ड साइड ऑफ माउंटेन पर भी आपको ये वाली हवाएं देखने को मिल जाती हैं। ऐसी हवाओं को भी हम लोग hot and dry local winds की कैटेगरी में ही डालते हैं। These winds originate on the leeward side of mountains due to sinking of air from mountain top to the valley floor and related compression and heating. तो जब ये ऊपर से नीचे आती हैं दोस्तों, इनकी कंप्रेशन भी होती है और इनकी हीटिंग भी होती है। याद कीजिए बिल्कुल वही फिनोमेना जो मैंने आपको सब ट्रॉपिकल लो प्रेशर बेल्ट्स में समझाया था। इसके भी कुछ एग्जाम्पल्स हैं, चिनूक, जोंडा एंड फोन। देखिए ये जो एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ बताए हैं और ये वाले जो एग्जाम्पल्स यहाँ बताए हैं, इनके बारे में वन बाय वन करके बात करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एग्जाम्पल के साथ, that is Sirocco. यहाँ पर आपकी वर्ल्ड ज्योग्राफी की जो समझ है वो काम आने वाली है। देखिए सबसे पहले सिरोको हमने क्या कहा था, सिरोको एग्जाम्पल है ट्रॉपिकल डेजर्ट का, यानी कि ट्रॉपिकल डेजर्ट से ओरिजिनेट करती है। ये ओरिजिनेट करती है दोस्तों सहारा डेजर्ट से, दुनिया के बहुत ही बड़े डेजर्ट से, सहारा डेजर्ट से ओरिजिनेट करती है। कहां पे जाती है? मेडिटेरानियन सी की तरफ जाती है, खास तौर से समर सीजन के टाइम पे। आपके सामने दोस्तों मैप शो कर रहा हूं, ये अफ्रीका का मैप है और यहां पे आपको मालूम होगा ये आपका सहारा का डेजर्ट है। इस तरीके से सहारा का डेजर्ट ऑलमोस्ट फैला हुआ है, काफी बड़ा डेजर्ट है। इस सहारा के डेजर्ट में से ये सिरोको आपकी यहां से निकली। यहां पर क्या है? यहां पर दोस्तों मेडिटेरानियन सी है, है कि नहीं? तो यहां से सिरोको निकली, उसके बाद मेडिटेरानियन सी के ऊपर से जब ये क्रॉस ओवर करेगी तो पानी को इकट्ठा करेगी। जब पानी को इकट्ठा करेगी तो पहले जो आपकी ड्राई विंड थी वो आगे जाके मॉइस्ट विंड बन जाएगी। इतनी कहानी आपको समझ आई? इतनी कहानी ही फिलहाल समझिए। It is a hot dust laden south और साउथ ईस्टर्ली विंड, यानी कि ये साउथ ईस्ट से आ रही है, ये भी आप देख सकते हैं कि ये आपकी साउथ से आ रही है, ऊपर को जा रही है। While passing over the Mediterranean Sea, it picks up the moisture, और जब ये मेडिटेरानियन सी को पास ओवर कर जाती है, इसके ऊपर यहां पे क्या आता है? यहां पे दोस्तों आप सभी को मालूम है आता है यूरोप। जब ये मेडिटेरानियन सी को पास ओवर कर जाएगी, पानी इकट्ठा कर लेगी, उसके बाद यूरोप में जाके बारिश करती है। लेकिन क्योंकि ये जो है सहारा से निकली थी, वहां से मिट्टी को लेकर निकली थी, अब मिट्टी के साथ जो है पानी मिल चुका है, वहां पे जाके जब ये बारिश करती है तो ये बारिश को कहा जाता है ब्लड रेन। ये वाला सवाल आपका UPSC में आ चुका है कि ब्लड रेन असल में आपको कहां देखने को मिलती है, because of the fall out of the red sands with the falling rains. अब समझे आप कि ये रेड सैंड कहां से आया है? ये रेड सैंड वाला कंपोनेंट सहारा से आया था। ये रेन वाला कंपोनेंट कहां से आया? ये दोस्तों मेडिटेरानियन सी से आया था। दिस इज हाउ आपका आगे जाके ब्लड रेन देखने को मिलता है।
यही कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं जो कि आपको मालूम होने चाहिए। इन्हीं फीचर्स के आधार पर local winds का सवाल बनता है। इसके अलग-अलग नाम भी दिए गए हैं। There are different local names for sirocco in Africa. For example अगर बात करें, खमसिन कहा जाता है इजिप्ट में, जिबली कहा जाता है लिबिया में, चिली कहा जाता है टूनीशिया में, और अरेबियन डेजर्ट में कभी-कभार इसको सिमोम भी कहा जाता है। ये सारे के सारे नाम भी कभी-कभार आपसे पूछे जा सकते हैं। पॉइंट इज, आपको समझ आ गया कि सिरोको कहाँ से निकली है। सिरोको दोस्तों सहारा से निकली है, मेडिटेरेनियन सी की तरफ जाती है और उसके बाद आगे जाकर ये यूरोप में जाकर रेनफॉल को करवाती है। ये थी आपकी सिरोको। अगर बात करें हरमाटन की, हरमटन भी ऑलमोस्ट सिमिलर विंड है, लेकिन दोस्तों ये नॉर्थ ईस्टर्ली विंड है। सिरोको कहां से आ रही थी? सिरोको नीचे से ऊपर जा रही थी, यानी कि ये सदर्ली विंड थी। हरमटन नॉर्थ ईस्टर्ली विंड है। नॉर्थ ईस्टर्ली विंड का मतलब क्या होगा? नॉर्थ ईस्ट की तरफ से आ रही है। ये आपका नॉर्थ ईस्ट का डायरेक्शन है, उस तरफ से आ रही है। कहां पे आती है? Experience in the western Africa, blowing directly from the Sahara desert. Again कहानी वही है, बात कर रहे हैं हरमटन की। आपके सामने दोस्तों मैप यही वाला शो करने वाला हूं, सारी की सारी चीजें वैसे की वैसे रहने वाली हैं। यहां पे देखिए आपका ये सहारा डेजर्ट है, लेकिन अब सहारा डेजर्ट से एक विंड तो ऊपर जा रही थी, एक विंड आपकी नीचे भी आ रही है। इस नीचे आने वाली विंड को हम लोग बोल रहे हैं हरमटन। ये भी उसी सहारा डेजर्ट में से निकल रही है। हरमटन दोस्तों क्या करती है, ये वाली विंड भी बहुत ज्यादा ड्राई होती है because of its journey over the Sahara desert. Obviously Sahara desert से निकल रही है तो वहां पर कोई पानी तो है नहीं, तो विंड ड्राई होगी। लेकिन अगर आप देखें इसका बड़ा फायदा है। फायदा किस तरीके से होता है, इस वाले मैप को ध्यान से देखिए। यहां पर क्या है, इस वाले कोस्ट पे क्या है दोस्तों, यहां पर आपको देखने को मिलती है अटलांटिक ओशन। अटलांटिक ओशन की वजह से जो इस वाले कोस्ट का मौसम है वो बहुत ज्यादा चिपचिपा हो जाता है, जिसको हम लोग ज्योग्राफी में मॉइस्ट बोलते हैं। गर्मी और मॉइस्ट दोनों आपको यहां देखने को मिलती है। जब ये हरमटन विंड आती है जो कि बहुत ड्राई है, तो यहां पे रहने वाले जो लोग हैं इनको बहुत ज्यादा अच्छा महसूस होता है। They feel very very good because इनको एक तरीके से थोड़ी सी रिस्पाइट मिल जाती है, इनको थोड़ा सा एक तरीके से अच्छा लगता है कि अभी जो हमारी चिपचिपाहट थी वो काफी हद तक कम हो चुकी है। यहां पे देखिए दोस्तों, western coast of Africa is warm and moist, it provides a relief from the moist heat and it's therefore it is beneficial for their health, और इसीलिए कभी कभार इसको डॉक्टर्स विंड भी कहा जाता है। ये वाला सवाल भी आपका UPSC में दोस्तों आ चुका है। इस तरीके से आपको समझना है कि local winds कहां से ओरिजिनेट करती हैं, क्या इनका काम है। अगर आपको एक दो विशेषताएं याद हो गई, आपका पूरा का पूरा टॉपिक यहां पर क्लियर हो जाएगा। इसके बाद तीसरे तरह की विंड की बात करते हैं, सांता एना। सांता एना एक ऐसी विंड है जो कि यूएसए का एक बहुत ही विशाल डेजर्ट है जिसका नाम है मोहावे डेजर्ट। इसमें जे को एच से प्रोनाउंस किया जाता है, मोजावे या मोहावे जो भी आप बोलना चाहते हैं, that is not important. ये वाली जो विंड है ये सांता एना विंड है। यहाँ पे ध्यान से देखेंगे ये मोहावे का डेजर्ट है दोस्तों। ये एक local hot and dry wind है which originates from the Mojave desert of California. ध्यान रखिए ये इस तरीके से निकलती है और ये भी काफी ज्यादा गर्म और सूखी विंड मानी जाती है। इसमें सवाल क्या आएगा कि सांता एना जो है कौन से कॉन्टिनेंट में देखने को मिलती है, सांता एना जो है कौन से डेजर्ट से ओरिजिनेट करती है, इस तरीके से सवाल आते हैं। इसके बाद बात करते हैं लू की। हर इंसान भारत में जो नॉर्थ इंडिया में और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में रहता है उसको एक्सपीरियंस करता है। मैंने खुद भी करी एक्सपीरियंस लू, जो कि बहुत ही ज़्यादा गर्म और बहुत ही ज़्यादा सूखी विंड्स होती हैं, जिनमें हमें अक्सर बहुत ज़्यादा मिट्टी देखने को मिलती है। ये भी क्या है दोस्तों, hot and dry local winds हैं। कब कब ब्लो करती हैं? अप्रैल, मई और जून के महीने में ब्लो करती हैं। कहाँ कहाँ ब्लो करती हैं? राजस्थान में ऑब्वियसली करेंगी because Thar desert से ये निकल रही हैं। उसके बाद गुजरात से करेंगी करेंगी, उसके बाद हरियाणा हुआ, देन पंजाब हुआ, उत्तर प्रदेश हुआ और कभी कभार ये मध्य प्रदेश और बिहार तक भी चली जाती हैं। अगर इस मैप में हमें मार्क करना हो तो आप इस तरीके से दिखा सकते हैं कि लू जो है ऑलमोस्ट इस तरीके से इंडिया के अधिकतर भाग को घेर लेती है। किन किन महीनों में? अप्रैल, मई और जून के महीनों में। आप इस तरीके से शो कर सकते हैं एग्जामिनर को बताने के लिए कि लू का जो प्रभाव है वो इन इन इलाकों में रहता है। ये भी आपकी hot and dry local wind है जो कि थार डेजर्ट से निकलती है, क्योंकि थार डेजर्ट भी अपने आप में एक ट्रॉपिकल डेजर्ट है। इसके अलावा the favourite hot and dry local wind, favourite क्यों बोल रहा हूं, एग्जामिनर की फेवरेट है दोस्तों चिनूक विंड। चिनूक विंड जो है ये भी जो आपकी है नॉर्दर्न अमेरिका में देखने को मिलती है। इसका नाम दिया गया है स्नो ईटर। ध्यान से देखना, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग नेम और इसके पीछे की कहानी है। ये दोस्तों एक वार्म विंड है, ये एक ड्राई विंड है, एक साउथ वेस्टर्ली विंड है। अब याद कीजिए मैंने आपको क्या बताया था कि hot and dry local winds दो तरह की होती हैं। पहली वाली विंड्स जो ट्रॉपिकल डेजर्ट से निकलती हैं, इनकी तो बात हमने कर ली, लेकिन दूसरी विंड्स जो कि लीवर्ड साइड पे आती हैं, इसमें आती है चिनूक, जोंडा एंड फोहन। तो इसमें मैकेनिज्म क्या होने वाला है कि इस तरफ से आपकी विंड्स आएंगी, लेकिन इस तरफ तक जब वो विंड्स पहुंच जाएंगी तो ड्राई हो जाएंगी। चिनूक में आपको वही मैकेनिज्म देखने को मिलता है दोस्तों। अगर आप ध्यान से देखेंगे, ये नॉर्थ अमेरिका का मैप है। क्या आपको मालूम है कि यहां पर नॉर्थ अमेरिका के बहुत ही फेमस माउंटेन्स हैं जिनको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों? इन माउंटेन्स को हम लोग बोलते हैं रॉकीज माउंटेन्स, ठीक है। इन माउंटेन्स को हम लोग बोलते हैं रॉकीज माउंटेन्स। अब क्या होता है, पिछले लेक्चर से याद कीजिए, यहां से क्या आ रहा था, यहां से आ रही थी वेस्टर्लीज। वेस्टर्लीज आएंगी, इन माउंटेन्स के ऊपर जाएंगी और जब ये माउंटेन्स को क्रॉस कर जाएंगी, इस तरफ जिस तरफ हमें लीवर्ड साइड देखने को मिलती है, इस लीवर्ड साइड पे ये वाली hot and dry local wind Chinook पैदा होती है। सिमिलर कहानी आपको देखने को मिलेगी जोंडा में। किस तरीके से, यहां पे ध्यान से देखिए, ये आपका साउथ अमेरिका के बहुत ही फेमस माउंटेन्स हैं जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं एंडीज, है कि नहीं। ये जो आपके एंडीज हैं, ये वाले एंडीज में अब अगेन क्या होने वाला है, इस तरफ से आपकी वेस्टर्लीज आएंगी और जब ये वेस्टर्लीज आएंगी तो इस तरफ जो विंड्स पैदा होंगी उनको जोंडा कहा जाता है। सेम कहानी आपको देखने को मिलती है यूरोप के एल्प्स में। एल्प्स कहां पे हैं? दुनिया का सबसे famous spot for honeymoon Switzerland में आपको एल्प्स देखने को मिलते हैं दोस्तों। इस तरीके से आपके एल्प्स फैले हुए हैं और यहां पर भी क्या होता है, इधर से जो विंड्स आती हैं, इधर से जो विंड्स आती हैं, जब ये विंड्स आती हैं इसके बाद ये यहां पर इस तरीके से आपका ड्राई विंड्स देखने को मिलती हैं जिनको कि फोहन कहा जाता है। एंड अगेन आपको लगेगा मैं थोड़ा सा बातों को बढ़ा चढ़ा के बोल रहा हूं, लेकिन जोंडा, फोहन एंड चिनूक सभी को लेके सवाल UPSC पूछ चुकी है। अब ध्यान से देखना, देखिए चिनूक क्या है। चिनूक को हमने कहा स्नो ईटर। ये क्या है, एक साउथ वेस्टर्ली विंड है। कहां देखने को मिलती है, रॉकीज के लीवर्ड स्लोप्स पे देखने को मिल जाती है। ऑलरेडी बात कर चुके हैं, रॉकीज के जो लीवर्ड स्लोप पे आपको चिनूक देखने को मिल जाती है। बिल्कुल सिंपल बात है सर। विंड्स कहां से आती हैं, after descending through the eastern slopes of the Rockies they become warm, they become dry and that is where they give birth to Chinook. अब सवाल ये आता है कि इसको स्नो ईटर क्यों कहा जाता है। अगर आप ध्यान से देखेंगे, ये वाला जो इलाका होता है यूएसए का, यहां पर आपको स्नोफॉल बहुत देखने को मिलती है। सर्दियों के टाइम पे स्नोफॉल काफी देखने को मिलती है। जब दोस्तों ये स्नोफॉल यहां पे पड़ी हुई होती है, ये क्या करती है चिनूक आके, चिनूक क्योंकि कौन सी विंड थी, चिनूक एक हॉट विंड थी और चिनूक एक ड्राई विंड थी। क्योंकि ये एक हॉट विंड थी, ये आके उस स्नोफॉल को पिघला देती है, इसीलिए इसको स्नो ईटर कहा जाता है। Chinook winds they are more common during the winter and the early spring, and क्योंकि ये यहाँ पर विंटर में ऑलरेडी स्नोफॉल होती है, क्योंकि अपने आप में ये ड्राई विंड्स हैं, हॉट विंड्स हैं, इसीलिए ये वहाँ पे आने वाली स्नो को पिघला देती हैं, वहाँ पे टेम्परेचर को बढ़ा देती हैं, और इसीलिए दोस्तों इसको कभी कभार स्नो ईटर भी कह दिया जाता है। सिंपल है कहानी। सिमिलर कहानी हमें देखने को मिलती है जोंडा में। जोंडा भी दोस्तों आपकी एक हॉट विंड है और ये आपको अर्जेंटीना और यूरुग्वे में देखने को मिलती है, observed on the leeward sides of the Andes mountains. इसको आप थोड़ा सा नीचे दिखा सकते हैं, अर्जेंटीना और यूरुग्वे बेसिकली थोड़ा नीचे आएगा, यहां पर नहीं आएगा। समवेयर ओवर here आपको जो है एंडीज माउंटेन्स के लीवर्ड साइड पे, ये आपकी लीवर्ड साइड है, जब ये विंड्स क्रॉस कर जाएंगी तो यहां पर दोस्तों आपको जोंडा देखने को मिल जाती है, observed on leeward sides. In this case again westerlies descend down the leeward side after crossing over the Andes, और जब वो डिसेंड करेंगी यानी कि नीचे आएंगी तब वो गर्म हो जाती हैं। सेम कहानी आपको फोहन में देखने को मिलती है। ये भी आपकी वार्म एंड ड्राई विंड है, वेरी सिमिलर टू चिनूक, इसको फोहन कहा जाता है, along the northern slopes of the Alps mountains. ये भी जो है अक्सर आपको कॉमनली देखने को मिलती हैं स्प्रिंग सीजन में या फिर ऑटम सीजन में। जब ये आती हैं वेदर काफी प्लेजेंट हो जाता है, because इनके आने की वजह से भी स्नो की थोड़ी बहुत मेल्टिंग हो जाती है, और इसीलिए दोस्तों ये भी एक काफी बड़ा कारण बन जाता है स्विट्जरलैंड इतना फेमस है। खास रूप से स्प्रिंग और ऑटम में लोग स्विट्जरलैंड को विजिट करना काफी पसंद करते हैं। So these are the various hot and dry local winds जिसकी चर्चा मुझे आपके साथ करनी थी। सो दोस्तों अब बात कर लेते हैं cold and dry local winds के बारे में। जैसे हमने देखा कि hot and dry local winds भी आपकी दो तरह की होती हैं, उसी प्रकार दोस्तों cold and dry local winds भी दो तरह की आपको देखने को मिल जाती हैं। जो पहली किस्म की cold and dry local winds होती हैं ये पोलर रीजन्स में से ओरिजिनेट करती हैं। जैसे hot and dry local winds कहां से ओरिजिनेट कर रही थी, वो दोस्तों आपकी ओरिजिनेट कर रही थी डेजर्ट्स में से। उसी तरीके से पोलर एरियाज, यानी कि अगर हम लोग बात करते हैं धरती एक इतना बड़ा गोला है तो यहाँ पर जो पोलर एरियाज हैं यहाँ पर के एरियाज में से आपकी ये वाली cold and dry local winds originate करती हैं। उसके बाद ओरिजिनेट करने के बाद ये आगे जाके आपके कॉन्टिनेंट्स में एंटर कर जाती हैं। इसके एग्जाम्पल हैं ब्लिजर्ड्स। आपने सुना होगा नाम ब्लिजर्ड्स का, I am sure. Blizzards तो एक काफ़ी कॉमन नेम है, लेकिन अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स के हिसाब से इसके अलग-अलग नाम भी दिए गए हैं, उसके बारे में चर्चा आपके साथ मैं करने वाला हूं। दूसरी, आप बताइए कि सर्दी और कहां पड़ती है? पोलर एरियाज के अलावा दोस्तों सर्दी पड़ती है आपकी ऊंची ऊंची माउंटेन रेंजेस के ऊपर। अगर आप लोग बहुत माउंटेन रेंजेस के ऊपर चले जाएंगे तो वहां पर भी आपको ऐसी cold and dry local winds देखने को मिल जाती हैं। इस केस में आपकी आती हैं, एक है बोरा, एक है मिस्ट्रल और तीसरे नंबर पर आती है पैम्पेरो। तीनों की तीनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तीनों की लोकेशंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इनकी विशेषताएं भी काफ़ी ज़्यादा अनिवार्य हैं। देख लेते हैं नंबर वन पे ब्लिजर्ड्स। ये काफ़ी शॉर्ट है as compare to hot and dry local winds, तो ज़्यादा चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं है। ब्लिजर्ड्स दोस्तों क्या है? Intensely cold, intensely strong and abnormally high, यानी कि ऐसी विंड्स होती हैं बहुत ठंडी होती हैं, बहुत ज़्यादा तेज़ी से आती हैं और जब भी आती हैं साथ में अपने स्नोफॉल को भी लेकर आ जाती हैं। कहाँ कहाँ देखने को मिलती हैं? रशिया का जो साइबेरिया का इलाका है, जो नॉर्थ अमेरिका का कनाडा का इलाका है और जो उत्तरी यूएसए है, वहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाती हैं। जब ये आती हैं ऑब्वियसली क्योंकि कोल्ड है, क्योंकि ठंडी है, ऑब्वियसली साथ में इनका जो आपका तापमान है वो काफ़ी ज़्यादा गिर जाएगा और जब भी साथ में आएंगी कोल्ड वेव्स को भी लेकर आएंगी। इसके लोकली नाम क्या क्या दिए गए हैं दोस्तों? साइबेरिया में इसको बरन या फिर बुरन कहा जाता है, सदर्न यूएसए में इसको नॉर्दर कहा जाता है। अब देखिए आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ सदर्न यूएसए का मैप। ये देखिए ये यूएसए का मैप है, यहाँ पर आपने हमें देखा ये कनाडा है, नीचे आपका यूएसए है। दोस्तों यूएसए में ये यहाँ तक पहुँच जाती हैं, एंट्री ब्लिजर्ड्स यहाँ से लेती हैं, लेकिन क्योंकि बीच में किसी प्रकार की कोई रोकथाम नहीं है, कोई माउंटेन नहीं है, तो ये आगे जाती रहती हैं और नॉर्दर के रूप में यहाँ तक आपको ठंडी हवाएं देखने को मिल जाती हैं in the case of United States of America. ये आपका एग्जाम्पल है cold and dry local wind का। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं दोस्तों वो बोरा, मिस्ट्रल और पैम्पेरो के हैं। बोरा कहाँ देखने को मिलती है? ये भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और कोल्ड विंड है। ये एक नॉर्दर्ली विंड है या फिर नॉर्थ ईस्टर्ली विंड है। नॉर्दर्ली विंड का मतलब क्या हुआ? ऊपर से नीचे आएगी। नॉर्थ ईस्टर्ली विंड का मतलब क्या होगा? इस तरीके से बहेगी। कहाँ बहती है? ये बहती है आपकी along the eastern coast of the Adriatic Sea. Adriatic Sea कहाँ पर है? Very close to the Mediterranean Sea in the northern Italy, और ये मेनली आपकी दिसंबर से मार्च के बीच में बहती है। यहाँ पे इस मैप में ध्यान से देखेंगे अगर आप लोग, यहाँ पे दोस्तों ये आपका एरिया है एड्रियाटिक सी का और बोरा बेसिकली यहाँ पे बहती है। इसके बाद मिस्ट्रल है, ये भी आपकी एक बहुत ही ठंडी नॉर्दर्ली या फिर नॉर्थ वेस्टर्ली विंड होती है जो कि आपको अगेन नॉर्थ वेस्ट मेडिटरानियन सी में देखने को मिलती है, specially in the Rhone valley and its delta. Rhone valley जो कि आपको जर्मनी में देखने को मिलती है, वहां पर आपको मिस्ट्रल देखने को मिल जाती है। यही इलाका है, यहीं पर आपकी बोरा आती है, यहीं पर आपकी मिस्ट्रल आती है। इस तरीके से आप विंड्स को यहाँ पे चाहें तो डिपिक्ट कर सकते हैं। नहीं भी बनाएंगे map, it is totally fine. मैंने आपको मैप्स पहले बता दिए हैं कौन से कौन से बनाने हैं। Hot and dry local winds में आपको मैप बनाना काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। एंड फाइनली आपकी एक लास्ट विंड है दोस्तों पैम्पेरो की, जो कि एक साउथ वेस्टर्ली विंड है। अगर आपने थोड़ा बहुत जानकारी आप रखते हैं ग्रासलैंड्स के बारे में दोस्तों, साउथ अमेरिका में ग्रासलैंड्स को पैम्पास कहा जाता है और ये आपके सामने है पैम्पास। अगर आप देख पा रहे होंगे ये आपके पैम्पास हैं। इन पैम्पास में आपको एक बहुत ठंडी विंड देखने को मिलती है। ये आपकी इस तरीके से विंड आती है जिसको कि पैम्पेरो विंड कहा जाता है। ये आपकी साउथ अमेरिका की विंड है जो कि अगेन एक cold and dry local wind है। So as compare to hot and dry local winds, काफ़ी it was a brief topic जो कि हमने आपके साथ कवर कर लिया है। दैट्स इट गाइस, इस क्लास में फिलहाल इतना ही, लेकिन the interesting thing and the important thing is कि we have now finished the entire topic of your, uh, क्या कहते हैं आपका पूरा का पूरा टॉपिक हमने विंड्स का खत्म कर लिया है और विंड्स के साथ हमने पूरा का पूरा टॉपिक दोस्तों प्रेशर का खत्म कर लिया है। और अगली क्लास में हम आगाज करने वाले हैं आपके साथ ह्यूमिडिटी के टॉपिक का, जिसमें की चर्चा होगी अलग-अलग तरह की ह्यूमिडिटी की, अलग-अलग तरह की रेनफॉल की। फिलहाल के लिए दोस्तों आपसे लेता हूं विदा। लेक्चर की पीडीएफ्स और मेरी पर्सनल डिटेल्स आपको Telegram Channel पे मिल जाएंगी। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा, कल आपको जुड़ना है मेरे साथ लोकल गवर्नमेंट की क्लास में दोपहर एक बजे तेरह जुलाई को ये क्लास होने वाली है। जुड़ना ना भूलें। इसका लिंक नीचे ANIUPSC लाइब्रेरी करके दिया हुआ है, उसमें जाके आपको देखना है। इसके अलावा दोस्तों कॉम्बैट में हिस्सा ले सकते हैं using my referral code ANIUPSC। आने वाले कॉम्बैट में ज्योग्राफी क्वेश्चंस मेरे द्वारा ही बनाए गए हैं। देखते हैं किसमें है कितना है दम और क्या आप यहाँ पे स्कॉलरशिप को जीत सकते हैं या नहीं। इसके अलावा टेस्ट सीरीज हमारी चल रही है। Thank you for listening guys, stay tuned and stay safe.